दूसरी शायद एंटी इंकम्बेंसी को वो पढ़ नहीं पाए होंगे बीजेपी ने 55 नहीं चहरे दिये थे अमन यह सबसे वड़ी उपलब्दी थी बीजेपी की अमीश जो लगातार सुबह से कह रहा है ना कि राजस्तान में भी ना हारी तो है कॉंग्रेश उतनी बुरी तरह नहीं जब सत्ता की अदला बदली का इतियास है तब भी बीजेपी 109 पर रुख गई अमीश बाइब राजस्तान में आप बीजेपी के नेताओं से बात करते होंगे और मैं दो-तीन बारी इस चुनाफ के दौरा राजस्तान गया और अधिकतर काफी नेताओं से मिला तो वोला अमीश बाइब के कांग्रेसी फ़र्चनर में आएंगे दिस ये ये उस्टू से दिस लाइन इंडिस कोटिंग देम लेकिन डाट इस नौट एपन क्या इंटर्नल फाइट बीजेपी की थोड़ा बीजेपी को पीछे कर रही है अदर्वाइस बीजेपी का नंबर 120 प्लस हो इस नौट बीजेपी वी अमिश ये हम लोगोंने पूरा का पूरा कैम्पेन देखा है कैसे अमिश शाह के हाथ में कमांद दी गई कैसे प्राइम मिनिस्टर के रोड़ शोज और प्रामिनिस्टर के रैलियां प्लान की गई कैसे वहाँ के लॉड और को इशू बनाए गया अमिज शाब बार बार यही कहते थे कि सिर्फ law and order का ही एक इशू है जो हमारी नईया पार करा देगा राजस्थान में तो मुझे लगता है कि वरकर्स का बाहर निकलना भरोसा होना जीत पे जी मोधी गरंटी यह तमाम चीज़े ऐसी है जो जीत दिला रही है लेकिन जंता को स है लेकिन इस समय की सबसे बड़ी खबर अगर कोई है तो वो है 36 जहापर पूरी कैबिनेट लगबख पीछे है कवासी लक्मा एक मंत्री है जो सिर्फ आगे चल रहे हैं कवासी लक्मा पिछड़े है और कवासी लक्मा और कॉंग्रस की 36 गड़ की मंत्री मंडलों में आपस जीत मिल रही है यह बहुत बड़ी जीत है और राजस्तान में बीजेपी का नंबर अब बढ़ता हुआ एक सुनौ की तरफ जाता हुआ और तीयरेस माफ कर यह बियारेस है अब तो बियरेस चवालेस और कॉंग्रेस 63 कॉंग्रेस को बढ़त तेलंगारा में अच्छी खासी मिल गई है अब रेनुका सिंग केंद्री मंत्री है वो सोनहट से अपनी कॉंसिट्वेंची 36 गड़ से पीछे चल रही है अंबिकापुर से टीयरेस सिंग द्योब पीछे हो गए है पहले आगे थे पूर्वुक अब पूर्व नहीं अभी उपमुक्य मंत्री है माफ करिए उपमुक्य मंत्री है वो पीछे चल रहे है आठ बार के विधायक 36 गड़ में राम पुकार सिंग है वो पीछे चल रहे है कॉंग्रेस ऐसी सीटे हार रही है 36 गड़ के अंदर जो कॉंग्रेस ने 36 गड़ बनने के बाद भी नहीं हारी ये बहुत बड़ा सेट बैक है बीजेपी का जिस तरह से कमबैक है सुझाता मैं ये कहूंगी कि राजस्थान में जिस तरह से बीजेपी आगे चल रहे है और अगर कॉंग्रेस की इस तरह से हार होती अब तो क्लियर ही है तो ये एक तरह से इंडिकेशन ये भी एमन की राहुल गांदी की नीतियों पे भी ये एक चंता का जनादेश है ये क्योंकि जितनी चीजे वो 2024 के लिए जो भी डाइस वो फेक सकते थे वो राजस्थान में फेकी गई चाहे वो रेवडियों का हो चाहे वो जातिये जनगनना का मामला हो OBC की बात हो हर एक चीज की गई राजस्थान में कहीं कोई कमी नहीं लेकिन राजस्थान से बड़ा संदेश जाता है कि राहूल गांधी की जितनी नीदिया थे जिसको प्रजेक्ट करें थे वो फेलियर साबित हुई है उनकी भारत जोड़ा तो चाहिए लेकिन इंट्रस्टिंग है इंट्रस्टिंग है वहां में इसको अखिरेश यादों मी रही वोट कर रहे थी। में लेकिन तेलंगाना में क्या हुआ है कि कुछ मुस्लिम जो और गानिजेशन से तकरीवद तीन जामयात समय इस्लामी और एक जो निरज एक में निरज के पास चलते हैं निरज ओड़ानीरा निरज करता है निरज कि अधिया जवाज बनुए आपको तस्वीर क्या है अधिया जवाज बनुए आपको तस्वीर क्या है अधिया जवाज बनुए आपको तस्वीर क्या है अधिया जवाज बनुए जवाज बनुए जवाज बनुए आपको तस्वीर क्या है के नुएक ऐस्वाज बन तरह बनुए साफ है एक वाजस्टा की झनता ने जुड़ गए हैं अचारे जी क्या आपको लगता है इंडिया गडबंदन का भविश्य भी अब खत्रे में है यहां से अगर हम देखें तो कॉंग्रेस तेलंगाना में जीत रही है जहां पर अकिनेश आदव और अर्विंद केज़िवाल दोनों ब्रस को सपोर्ट कर रहे थे मध्यबरदेश और पूरी हिंदी पट्टी में तो कॉंग्रेस का सफाय ही हो गया है इंडिया आलाइंस का भविश्य भी खत्रे में है एक प्रियांका जी भी है समाजबादी पार्टी भी कह चुकिया है चालू पार्टी से लेकर चिर्कुट तक तो कॉंग्रेस का हारना इंडि गठ बंदन अलाइंस के लिए शायद बैतर नहीं होगा अचारी जी देखी आमन जी और अमीज जी एक तो हमारी पार्टी हार रही है तो मैं बड़ा सदमे में हूँ और मैं बहुत दुखी हूँ इस समय क्योंकि हमें बड़ी उम्मीद थी ये अलग बात है कि मैं हर हफते ये बात कह रहा था लगातार कह रहा था कि वही सनातन का विरोध मत करो मैं कह रहा था कि आप भाजपा से लड़ो बीजेपी से लड़ो लेकिन आप भगवान राम से मत लड़ो मैं रोज कहता था ये बात और मैं ये भी कहता था कि प्रधान मंतरी भारत का होता है वो सिर्फ भाजपा का नहीं होता प्रधान मंतरी का अपमान मत करो प्रधान मंतरी का सम्मान करो देश की जनता भारत के प्रधान मंतरी का अपमान करना बरदाश्त नहीं करती है चाहें वो कोई भी प्रधान मंतरी हो और एक बात जो बहुत इंपोर्टेंट कहने जा रहा हूं अमिश्देव गंजी वो यह है कि कांग्रेस में कुछ नेता ऐसे हैं जो हिंदुत से चिरते थे उन्होंने हिंदुत को कमजोर करने के लिए जातिवाद की राजनीती को बढ़ावा देना शुरू किया तो देश की जनता में ये मैसेज गया कि ये जाती जनगर्ना और जातिवाद की जो राजनीती हो रही है ये कांग्रेस की मूल विचार धारा के खिलाफ है तो ये बात के लिए हो गई दूसरा ये जातिवाद का जो मुद्दा उठाय जा रहा इसलिए उठाय जारा के हिंदुत को कमजूर करना हिंदू को स्प्लिट करना तो ये हिंदु धर्म के खिलाफ फैसला हुआ तो ये बातें जो है आज मैं आपसे सीधा पूछता हूं क्या ऐसे नेताओं में राहुल गांदी खुद शामिल है हाँ या ना क्योंकि वो भी बोल चुके अधिगर्द के जो लोग है वो उनको गलत फीडिंग देते हैं उन्हें गलत पट्टी पढ़ा देते हैं उन्होंने ही सब कुछ बरबाद किया है तो मैं राहुल गांदी जी को दोशी नहीं मनता सब्सक्राफिष तो समाजवादी पर क्राफिट नहीं दे सकती तो क्या आपको लगता है कि वह अपने आगे किसी को समझी नहीं नहीं थी कुछ जिफके अखिलेश यादव ने यही अखिलेश यादव जी को सीटें दी जा सकती थी उदे दे दिनी चाहिए थी लेकिन यहार सिर्फ इस वज़े से नहीं है आज अखिलेश यादव जी बड़े खुश होंगे कि बीजेपी जीत कमलनाज जी ने जो अखिलेश वक्लेश कहा उसको बड़े दिल पे ले गए थे लेकिन समाजबादी पार्टी की वजह से ही कांग्रेस नहीं हारी यह कांग्रेस की जो हार हो रही है वो सनातन का विरोध सनातन का श्राप ले बैठा है और जो कुछ ने था तो आप इस देव गटबंदन नाम की कोई चीज इस चुनाम में नजर नहीं आ रही थी दूसरी बात यह फैसले ही गलत थे कि आप हमें गाली दें हम आपको गाली दें राजमें और केंदर में हम एक होंगे तो देश की जंता ने सोचा कि हमें मूर्ख बने आ जा रहा है सिर्फ मोदी को हटा दँलन के नाम पर हम एक हैं यह कोई लोजिक नहीं है आप इंदा इंटरेस्ट ऑफ नेशन पॉलिटिक्स करेंगे या इंदा इंटरेस्ट ऑफ सेल्फ पॉलिटिक्स करेंगे तो सवाल इस बात का है मुझे जो मेन कारण नजर आ रहे हैं पहला कारण है जातिवाद की राजविटी को देश ने नकार दिया मुक्तार अबास नकवी जी स्वागत आपका साथ न्यूज एट इन इंडिया में मैं अमन अमीश मेरे साथ है मध्यप्रदेश में 162, राजिस्तान में 107, 36 गड़ में 55 मतलब ये तीनों ही राज्यों में लगबग आपकी सरकार बनते नजर आ रही है एक्जिट पोल के इन रुजानों के यसाब से अभी जो लगबग शायर नतीजों में परिवर्टेत होते नजर आ रहे अब अब काफी लाइन प्लिया है, मुक्तार अबास नक्वी देखे आमीज जी और अमन जी दोनों, मैं एक चीज़ कहना चाहूंगा कि आप इन 10 सालों में जो एक बहुत बड़ा परिवर्टन इस देश की सियासत में आया है इस देश की सियासी संस्किती में सकारात्मक सुधार और परिवर्टन नरेन मुदी जी ने लाके खड़ा किया है और अब परिकरमा की पॉलिटिक्स नहीं बलकि परिश्रम को परड़ाम में बदलने वाले लोग जो है वो लोग उसको पबलिक उनके साथ खड़ी दिखाई पड़ रही है और आप पूरे के पूरे सुनाओं के माहौल में देखें तो आप नरेन मुदी जी पर हमला करेंगे नकारात मकताब रखेंगे आप शब्दों की बहुचार करेंगे गाली के गैंग पूरा तयार होकर के जिस तरह के पूरे के पूरी सब्विता को पूरी ताक पर रखेगा वो सारा लोगों ने जो है वो reject किया है और मैं मानता हूँ पूरा रिजल्ट आने दीजे लेकिन मैं मानता हूँ कि नरेन मोदी जी ने इन दस सालों में देश की सियासी संस्कृति में जो सकारात्मक, सुधार और परिवर्टन लाकर कड़ा किया है और वो सियासी जो संस्कृती पहले थी कि परिश्रम और परिकर्मा उसको परिश्रम के परड़ाम में परिवर्थित करके लिए यह दिन भी नहीं है शुब देने आप लोगों के लिए लेकिन फिर कोई अप पलट के पूछ सकता है कौन किस के लिए पनौती मतलब आपने बोला जिन शब्दों की मर्यादा को लंगा गया लक्षमन रेखा क्रॉस की गई पापी पनौती क्या क्या कहा गया जनता ने जवाब दिया लेकिन आज कोई पलट कर पूछ सकता है कि अब कौन किस के लिए पनौती देखे मैं ये मैं अपने मूँ से नहीं कहूँगा लेकिन इतना जरूर है कि आज देश इस बात को देख भी रहा है कि इस कांग्रेश जो कभी मुल्क की पार्टी होती थी आज महले की भी महगी होती जा रही है और उसके पीछे की सोच और उसके पीछे का जो समझ है जो उनके नेता होती थी जो कभी मुल्क की पार्टी होती थी वो आज महले की भी महगी हो गई है वो इसका एक ही कारण होती जा रही है वो इसका एक ही कारण है कि उनके नेताओं और उनकी जो नेतृत है उसमें जो है वो तरकों की कंगाली ने उन्हें कुतरकों का मवाली बना दिया है और जो जब कुतर को कमभाली होगा तो उनकी पार्टी और उनका परिवार किस दिशा में जाएगा यह आप असाली से अंदादा लगा सकते हैं प्रदीब भाटी है मारका थमाजवादी पार्टी के परवकता प्रदीब जी आजा खुश है चालू पार्टी आर रही है जो आएक आपके नेता नेता की बात देखिए जो कहा था तो बात बीद गई लेकिन जो कॉंग्रेस को इंट्रोस्पेक्शन करना चीए कि जो एक सवाल है मतलब यह आलाइंस चालू रहे गा अब जी अब चालू है और बिल्कुल चालू पार्टी के साथ आगे जैसे जैसे चीजे बढ़ेंगी जैसे जैसे 24 आएगा 24 हम लोग और मजबूती के साथ जनता के बीच अपने मुद्धों को आपको सीटे दे दे थे तो शायद बहतर होता प्रदीप जी आपको जैसे हमीज भी वार वार कह रहे थे कि 5-7 सीटे अगर आपको दे दी जात में अगा घज़ा घया तो अगर उत्तरप्यदेश में वह सीट क्लेम करते हैं तो उसी उन्हें इसके अंदर मद्धप्रदेश के अंदर हमें सीट देनी चाहिए थी और 5-10 सीट हम बिल्कुल उसमें हम दावेदार थे प्रभल दावेदार थे आज भी हम जहां चुनाव ल झाल झाल